हाय एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके नए परिवार College Updates में। तो देखिए, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आज थर्ड और 5th सेमेस्टर के स्टूडेंट को एक एसएमएस आया हुआ है। देख सकते हो ये एसएमएस आपको आया होगा, नहीं भी आया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं तो उनसे परेशान हो जाता हूँ जो कहते हैं सर हमें एसएमएस नहीं आया। कोई दिक्कत नहीं है, एसएमएस नहीं आया तो हमारी वीडियो तो आ गई ना, आपको अपडेट तो हम दे ही रहे हैं। अगर आपको एसएमएस आ गया है और नहीं भी आया, दोनों के लिए आज मैं वीडियो लेकर आया हूँ। तो इस, इस वीडियो में बोला यह गया है कि you are required to fill in your online exam form for 2023 examination latest by 30 November 2023 through link available at your student dashboard. तो इन्होंने ये बोला है कि आपको अपना ऑनलाइन एग्ज़ाम फॉर्म 2023 एग्ज़ामिनेशन के लिए 30 नवंबर से पहले पहले फिल करना है, ठीक है। और उसका जो लिंक है वो आपके डैशबोर्ड पे आ चुका है। अब आप कहोगे सर ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म है क्या? बहुत अच्छी बात है। तो मोस्टली स्टूडेंट तो अब यही समझ रहे होंगे कि हमारा एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा तभी ऑनलाइन एग्ज़ाम फॉर्म लिखा होगा। नहीं, इसका मतलब ये है कि आपका जो एग्ज़ामिनेशन फॉर्म है वो ऑनलाइन तरीके से आपके डैशबोर्ड पे अवेलेबल है, ठीक है। तो ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा, ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा। बट आपके मन में सवाल होगा कि सर ये एग्जामिनेशन फॉर्म क्या SOL के स्टूडेंट को ही भरना है, क्योंकि आपने तो अब ऐसा कुछ हमें बताया नहीं। तो मैं आपसे को बताना चाहता हूँ कि अगर आपने, दोबारा कह रहा हूँ, अगर आपने 3rd सेमेस्टर में एडमिशन ले लिया है, अगर आपने 5th सेमेस्टर में एडमिशन ले लिया है, तो आपको कोई भी अब एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं करना है। जो आपने एडमिशन फॉर्म फिल किया था वो ही आपका एग्ज़ामिनेशन फॉर्म होता है। मतलब एडमिशन फॉर्म और एग्ज़ाम फॉर्म SOL के अंदर एक ही होता है। समझ में आ गई बात? एक्चुअली SOL जो है ना वो एडमिशन फॉर्म करके कभी मेंशन नहीं करता है। SOL सिर्फ फर्स्ट टाइम को ही एडमिशन मानता है और बाकी जितने भी सेमेस्टर होते हैं उनमें सबको एग्ज़ाम फॉर्म ही बोला जाता है, क्योंकि अभी अगले महीने से एग्ज़ाम है, ठीक है। तो अभी जो आप फिल कर रहे हो वो तो एग्ज़ाम फॉर्म ही हुआ ना, तो बात भी उनकी ठीक है। तो या तो आप इसे एडमिशन फॉर्म बोल लीजिए या तो आप इसे एग्ज़ाम फॉर्म बोल लीजिए। अब देखिए, अब कुछ स्टूडेंट परेशान हो गए कि सर मैंने तो एडमिशन करा लिया है तब भी मेरे पास ये मैसेज क्यों आया है। तो एक्चुअली होता ये है कि SOL जो है ना वो आपको रिमाइंडर के तौर पे बता रहा है कि 30 नव-, नवंबर आपकी लास्ट डेट है, ताकि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने नहीं फिल किया, क्योंकि SOL को नहीं पता कि आपने फिल किया है नहीं किया, क्योंकि जो बंदा वहाँ बैठा हुआ है सिस्टम पे उसके पास रिकॉर्ड नहीं है कि आपने फिल नहीं की-, किया या नहीं किया, क्योंकि लाखों की तादाद में स्टूडेंट है। तो वो क्या करता है, एक बटन दबाता है, जितने भी स्टूडेंट है SOL के 3rd और 5th सेमेस्टर के सब पे एसएमएस चला जाता है। अगर आपने एडमिशन फिल फॉर्म फिल कर लिया है, आपका एडमिशन हो चुका है, तो इस मैसेज को आप इग्नोर कर दो। बाकी अभी अभी तक अगर आपने एडमिशन नहीं कराया तो ये एसएमएस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो 30 नवंबर तक आप अपना फॉर्म फिल कर दो। 30 नवंबर के बाद आपका मुझे लगता नहीं है कि फिर आप ऑनलाइन तरीके से अपना फॉर्म फिल कर पाओगे। अगर लास्ट डेट एक्सटेंड होती है बता दूंगा। तो यही है इस मैसेज का मतलब। SOL एग्जामिनेशन फॉर्म कहता है अपने एडमिशन फॉर्म को, जो जबकि दोनों ही एक ही चीज़ है, चाहे एग्ज़ाम फॉर्म कह लो या एडमिशन फॉर्म, मतलब दोनों का एक है, दोनों से ही आपका एग्ज़ाम होगा। और एग्ज़ाम फॉर्म अब आपको अलग से कोई भरना नहीं है। अगर आपने एडमिशन करा लिया है थर्ड और 5th सेमेस्टर में, अगर आप स्टूडेंट हो थर्ड में करा लिया, फिफ्थ में करा लिया है, तो अब आपको कोई भी एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं करना है। दोनों ही एक ही चीज़ है। ये मैसेज से डरना नहीं है और इस मैसेज को इग्नोर कर देना अगर आपका काम हो चुका है। बाकी इन्होंने एक चीज़ और कही, अगर आपने एडमिशन फॉर्म या एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं किया है तो इसके लिए आपकी खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, इसके लिए SOL रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगा कि आप एग्ज़ाम क्यों नहीं दे पा रहे। ठीक है, थैंक यू सो मच।